सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope you all are good. और फिर से आपका स्वागत है हमारे अपने चैनल NB Commerce hub में। दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं प्रोविजनल आंसर की की। आप सभी को पता है यहाँ पे प्रोविजनल आंसर की रिलीज हो गई है यूसेट एग्जाम की, और यूसेट एग्जाम के अंदर जो आंसर की रिलीज हुई है उसमें काफ़ी गलतियां देखने को मिल रही हैं। आप लोगों के कल से ही यहाँ पे मैसेजेस आने स्टार्ट हो गए थे। कल रात ही मैंने टेलीग्राम चैनल पे इस प्रोविजनल आंसर की को डाल दिया था। अगर अभी तक आपने चेक नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ पर पीडीएफ्स अवेलेबल हैं, तो आप आसानी से वहाँ पे चेक कर सकते हैं। अब देखिए इसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चंस को चैलेंज किया जाना है, क्या उसका प्रोसीजर रहने वाला है, सब कुछ हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। उससे पहले चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात तो ये कि कौन-कौन से क्वेश्चंस को चैलेंज किया जाना है। आप पेपर वन की बात मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, सब्जेक्टिव पेपर की बात बाद में करूँगा, लेकिन फिलहाल के लिए जो जनरल पेपर आपका होता है, पेपर वन जो आपने दिया था उसके अंदर पचास क्वेश्चन थे। उन फिफ्टी क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस ऐसे हैं जिनको हम चैलेंज कर सकते हैं, जिनके प्रूफ आपको देने पड़ेंगे, और वो मैं क्वेश्चंस को यहाँ पे डिस्कस करूंगा। पाँच से छः क्वेश्चन को मैं डिस्कस करूंगा, जिसमें से तीन से चार क्वेश्चन आपके डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट चेंज होने चाहिए। उसके प्रूफ भी मैं आप लोगों को दूंगा। उसकी, उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है, वहाँ पे मैं आपको उसको उसके प्रूफ भी आपको अवेलेबल करा दूंगा अगर आप लोगों को उसके चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चंस की बात करेंगे कि कौन सा क्वेश्चन यहाँ पे है। तो अगर हम लोग बात करें इसके अंदर पहला जो क्वेश्चंस का आंसर इन्होंने गड़बड़ दिया है वो यहाँ पे है क्वेश्चन नंबर सिक्स। यहाँ पे देखिए, in a three year under graduate programme how many entry exit are recommended by NEP twenty twenty. तो यहाँ पे इसका answer four entries and four exit होता है, लेकिन इन्होंने ऑप्शन नंबर वन दिया है, इसको आपको चैलेंज करना पड़ेगा। पहला क्वेश्चन ये आप नोट कर लीजिए। अपने सेट के अकॉर्डिंग आपका अलग-अलग यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो सकता है। ये सेट बी है तो सेट बी का सिक्स्थ क्वेश्चन सबसे पहला चैलेंज के लिए बनेगा। और उसके बाद अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर बात करें तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया था, wait a second, okay next question है यहाँ पे, which one of the following is the criterion of good research, question number fourteen set B का। तो इन्होंने जो आंसर दिया है वो दिया है यहाँ पे, all the assumptions for the study should be expressively mentioned. तो ये नहीं है इसका आंसर, ये इन्होंने इसका सही आंसर दिया है, बट इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए। इसका प्रूफ भी आपको मिल जाएगा, राइट, इसका प्रूफ भी मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा। अगर किसी के पास में आरसी कोठारी की बुक यहाँ पे है तो उसको आप चेक कर लेना, उसके अंदर सिस्टमेटिक तो आपको आसानी से मिल ही जाएगा। बेसिकली इतना ही सफिशिएंट होगा आपके आंसर को चैलेंज करने के लिए।
तो यहाँ पे अगर आपका रिसर्च ही सिस्टमेटिक, क्योंकि सबसे पहले देखिए हम लोग रिसर्च की बात कर रहे हैं, रिसर्च में सिस्टमेटिक ढंग से ही काम होता है क्योंकि स्टेप्स उसके लिए डिटरमाइंड है। उन्हीं स्टेप्स को फॉलो करके हम लोग क्या करते हैं, प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते हैं, रिव्यू ऑफ लिटरेचर करते हैं, उसके बाद हम ऑब्जेक्टिव को सेट करते हैं, फिर हम लोग इसके अंदर हाइपोथेसिस का फॉर्मुलेशन करते हैं, फिर डेटा को हम लोग यहाँ पे कलेक्ट करते हैं। तो ये सारा प्रोसीजर क्या है, सिस्टमेटिक है। तो ऑब्वियसली आंसर ये होना चाहिए, लेकिन इन्होंने दिया है ऑप्शन नंबर डी, जिसका मुझे कोई यहाँ पे रेलेवेंस लगता नहीं है। तो ये आंसर डेफिनेटली 100% चांसेस है कि ये चेंज होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में था, आ, ओके ठीक है, ये वाले क्वेश्चन आपका ठीक है, एक्सप्लोरेटरी रिसर्च ये भी ठीक है, ऑल ऑफ the above. हाँ, ये जो क्वेश्चन है ये बहुत इजी क्वेश्चन है, इसका आंसर मुझे पता नहीं कि कैसे इन्होंने यहाँ पे गलत दे दिया है। टाइप वन एरर क्या होता है? टाइप वन एरर ये तो सिंपल सी बात है, reject the null hypothesis when it is true. जब ये सही है उसको हमने रिजेक्ट कर दिया तो वो टाइप वन एरर हमने कमिट करी है। तो ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन था जो कि फैक्चुअल क्वेश्चन है। तो ये समझ में किस तरीके से इनके नहीं आया है या जानबूझ के इन्होंने अर्निंग्स के लिए इस क्वेश्चन का आंसर गलत दिया है, वो मेरी समझ से बाहर है। तो इन्होंने इसका आंसर क्या दिया है, ऑप्शन नंबर सी दिया है। देखिए accept the accept the hypothesis when it is true. तो ये कौन सा एरर यहाँ पे होता है? देखिए जब ये ट्रू था आपने एक्सेप्ट किया, तो क्या इसमें किसी तरह की एरर आपको दिख रही है? क्या ये कोई एरर का स्टेटमेंट है? जब आपकी कोई चीज़ सही है और आप उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं तो कोई एरर नहीं है। हाँ, अगर आपकी सही है फिर भी आप उसको रिजेक्ट कर रहे हैं, दैट इज एन एरर, तो उसको एरर बोला जाता है। तो यहाँ पे कोई भी यहाँ पे ये लॉजिक नहीं बनता है इस ऑप्शन नंबर सी का। तो ये 101% ये आंसर चेंज होगा और इसके लिए प्रूफ मेरे पास अवेलेबल होगा, मैं आप लोगों को दे दूंगा। आप खुद से भी प्रूफ को देख ढूंढ सकते हैं। जितने ज़्यादा प्रूफ आपके पास में होंगे, जितने मल्टीपल सोर्सेज होंगे, उतने ज़्यादा चांसेस बनेंगे कि आपके आंसर चेंज हो जाएं। इसका जो आंसर है सेवनटीन्थ वाले का, इसके लिए तो एक ही प्रूफ आपका काफ़ी है क्योंकि ये फैक्चुअल क्वेश्चन आपका है। उसके बाद अगले क्वेश्चन की मैं यहाँ पे बात करता हूँ। अगला क्वेश्चन आपका कौन सा इसके अंदर है? आ, ओके, ये वाले ठीक ही हैं आपके, इसको मैंने आपके करवाई दिए थे अनसीन पैसेज वाले। इसमें एक क्वेश्चन के अंदर इनका आंसर चेंज हुआ है बेसिकली, वो सब्जेक्टिव टाइप है बेसिकली ये आंसर क्वेश्चन इसके अंदर, जबकि ये लॉ की बात की गई थी, आ, बिल की बात करी गई थी, तो बिल ड्राफ्टेड भी हो सकता था और डिस्कस्ड भी हो सकता था, दोनों में यहाँ पे 50-50 चांसेस थे, बट इसके अंदर हम इसको चैलेंज नहीं कर सकते हैं। तो ये आपका यहाँ पे चैलेंज के लिए नहीं बनेगा। जो चैलेंज के लिए नहीं बनेगा मैं उसको डेफिनेटली आपको मना कर दूंगा। और उसके बाद अगर हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो कौन सा क्वेश्चन आप यहाँ पे चैलेंज कर पाएंगे? और भी क्वेश्चन है इसके अंदर।
ओके, ये ठीक है आंसर इसके अंदर। टीचर्स कम्युनिकेशन ये भी ठीक है, कम्युनिकेशन will be effective. हाँ, ये वाला जो क्वेश्चन है इसको भी आपको चैलेंज करना पड़ेगा, 101% इसका आंसर चेंज होगा। ठीक, communication will be effective if it is, देखिए कम्युनिकेशन जब इफेक्टिव होता है, सेवन सी ऑफ कम्युनिकेशन आप लोगों ने पढ़े होंगे, इसके अंदर कहीं पर भी ये नहीं आता कि इमीडिएटली आपको मैसेज दे देना है। जहां पर आपका मैसेज दूर का है वहां पे जरूरी थोड़ी है आपका इमीडिएटली मैसेज ट्रांसफर हो ही जाएगा, तुरंत आपको मैसेज देना है। ये तुरंत प्राप्त, प्राप्त किए जाने से कौन सी ऑथेंटिसिटी मिल जाती है? क्या मुझे बताइए कि कोई मैसेज मैं पाँच सेकंड के अंदर यहाँ पर ट्रांसफर कर रहा हूँ तो उसकी ऑथेंटिसिटी की गारंटी किसकी है? वो इफेक्टिव होगा इसकी गारंटी किसकी है? उसमें मैनिपुलेशन नहीं हुआ इसकी गारंटी किसकी है? तो लॉजिकली ये आंसर बनता ही नहीं है। आंसर आपका वही बनता है received as intended by sender. इसका भी प्रूफ मैं आप लोगों को दे दूंगा, ये भी आपका डेफिनेटली आंसर इसका चेंज होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है, ना कि ऑप्शन नंबर सी। तो यहाँ पे टाइम की तो कहीं पे बात नहीं की गई है कि इमीडिएटली आपको देना है, ये कहीं पर भी इसके इफेक्टिव कम्युनिकेशन के करेक्टरिस्टिक में नहीं आता है। ठीक है बात, ओके, ये क्वेश्चन भी आपका यहाँ पे चैलेंज के लिए बन गया। उसके बाद अगर हम अगले क्वेश्चन की बात करें, रीजनिंग के सारे क्वेश्चंस के आंसर ऑलमोस्ट सभी के ठीक हैं, और इसके अलावा मैं देखूं कोई और क्वेश्चन इसके अंदर रह गया है। ओके, ये ठीक है आपके, ये वाले भी ठीक ही है। ये देखिए इसके अंदर बेसिकली इसका आंसर थोड़ा सा डिसऑर्डर ऑफ स्किन इसका किया गया है, और डिसऑर्डर ऑफ स्किन मैंने बताया भी था इसका आंसर, और, आ, लेकिन इसका जो सही आंसर इन्होंने दिया है disorder of the circulatory system. अब इसके अंदर ये दोनों में, आ, डाउट था, तो ये दोनों में हो सकता है। देखिए ये भी स्किन से रिलेटेड है, सर्कुलेटरी सिस्टम भी कहीं ना कहीं आपकी स्किन से रिलेटेड है, जिसके अंदर हम ब्लड सर्कुलेशन की बात कर रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं घुमा फिरा के दे दिया गया है, और बात ये भी स्किन की है, क्योंकि हम इसमें किसकी बात करते हैं ना, स्किन कैंसर की बात करते हैं, तो ये ज़्यादा अप्रोप्रिएट मेरे हिसाब से स्किन से रिलेटेड होना चाहिए था, बट इसके अंदर सर्कुलेटरी सिस्टम बोला गया है, तो मतलब ओवरऑल पूरे बॉडी की बात यहाँ पे कर ली है, तो ये इसका आंसर दिया गया है। इसको आप चैलेंज मेरे हिसाब से नहीं कर सकते। हाँ, ये वाला क्वेश्चन चैलेंज के लिए बन सकता है, किसी की अगर, आ, आपकी केमिस्ट, सॉरी बायोलॉजी की है बुक है, उसके अंदर आपको ये मिल जाएगा। इसके अंदर इन्होंने आंसर दिया है ऑप्शन नंबर डी, जबकि मेरे अकॉर्डिंग इसका आंसर बनना चाहिए था option number B, two third and four इसका आंसर बनना चाहिए था, क्योंकि इसने बोला था harmful result use of insecticide. जब भी आप इंसेक्टिसाइड डालते हैं तो क्या माइक्रोफ्लोरा उसके जो सॉइल में होते हैं वो किल्स नहीं होते क्या? ये तो किल होते ही, ये तो सिंपल सी बात है। और ये माइक्रोफ्लोरा बेसिकली आपके लिए, आपकी फसल के लिए कुछ जो माइक्रोफ्लोरा होते हैं वो आपके लिए हेल्पफुल रहती है, और वो आपकी एग्रीकल्चर में प्रोडक्टिविटी में हेल्पफुल रहती है, तो वो भी यहाँ पे नष्ट होती हैं। तो ये क्यों नहीं इसके अंदर इंक्लूड किया गया ये वाला ऑप्शन, जबकि इन्होंने किया है second and four. Second and four तो ऑब्वियसली है ही है, लेकिन थर्ड भी मेरे हिसाब से इसके अंदर होना चाहिए, और आपको कहीं पर भी मिल जाएगा। जब आप कोई भी इसकी बुक निकालेंगे तो इसमें आपको यहाँ पे इसका आंसर मिल जाएगा।
ठीक है, तो इसके अंदर ये जो मुझे लगता है ये ऑप्शन भी सही होना चाहिए और ऑप्शन नंबर बी आपका इसके अंदर बनना चाहिए। देखिए यहाँ पे हिंदी में भी अगर आप देख लें, मिट्टी में सूक्ष्म वनस्पतियों को नष्ट कर देता है, बिल्कुल करता है, क्योंकि हम लोग जहाँ पे इंसेक्टिसाइड डाल रहे हैं ना, तो वो डेफिनेटली अगर हम लोग उसको हार्मिंग क्रॉप्स के लिए यूज कर रहे हैं तो दूसरे क्रॉप्स के उसके अंदर यूज होते हैं। तभी तो हम लोग कहते हैं कि हर्बल चीज़ों को यूज किया जाए इसके अंदर। जैसे आपके अदर जो बेसिकली मनुरे है, मनुरे है उसको यूज किया जाए। मनुरे क्या होता है, जिसको हम लोग खाद बोलते हैं, जिसको हम लोग गाय के गोबर की खाद जो बोलते हैं वो यहाँ पे होता है, इसका यूज करने के लिए बोलते हैं। या फिर और चीज़ें हम लोग बोलते हैं जिससे कि बाकी की जो छोटी फसलें हैं या वनस्पतियां हैं वो यहाँ पे नष्ट ना हो। तो मेरे हिसाब से ये भी बनना चाहिए इसका। ओके, ये वाला आंसर भी आप क्लेम कर सकते हैं अगर आपको अप्रोप्रिएट उसका सोर्स मिल जाए, लेकिन बिना अप्रोप्रिएट सोर्स के एक्सेप्टेबल नहीं होगा। उसके बाद जो क्वेश्चन है देख लूँ एक बार, आ, ये आपके सही हैं इसके अंदर 49, हाँ तो बस यही क्वेश्चन है जो मैंने आपको बताए हैं, इनको आप क्लेम कर सकते हैं अपने हिसाब से। और इसके अंदर अगर हम प्रोसीजर की बात करें क्लेम करने की, तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि आपके पास में ऑथेंटिक सोर्स होना चाहिए। अब ऑथेंटिक सोर्स का क्या मतलब है? ऑथेंटिक सोर्स का मतलब ये है कि इसके अंदर आपके पास में किसी बुक का रेफरेंस होगा, किसी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट का आपके पास में रेफरेंस हो सकता है, या किसी रेपुटेटेड जर्नल का जर्नल का आपके पास में यहाँ पे रेफरेंस हो सकता है, किसी ई बुक का आपके पास में रेफरेंस हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आप अपने रेफरेंस के लिए यूज कर सकते हैं। इन्हीं रेफरेंस के बेसिस पे आप क्वेश्चन को क्लेम कर पाएंगे। ऐसा नहीं है कि आपने कहा कि ये आंसर है और इसके बेसिस पे आपने कोई प्रूफ नहीं दिया तो वो कंसीडर नहीं किया जाएगा। ठीक है बात। और दूसरी जो इंपॉर्टेंट क्वेरी आप लोगों की आते रहती है कि अगर एक बंदा क्लेम करेगा तो उसका बेनिफिट किसको मिलेगा। देखिए क्लेम करने वाले को बेनिफिट तो मिलेगा ही मिलेगा। अगर फॉर एग्जांपल ऑफिशियल आंसर की में उसका आंसर क्या दिया था, ए दिया था, लेकिन क्लेम करने के बाद में उसका आंसर चेंज होके बी हो जाता है, फॉर इंस्टेंस बी आंसर उसका हो जाता है, तो जिस जिसने भी बी आंसर चूज किया है उन सभी को इसके मार्क्स मिलेंगे, चाहे उसने उस क्वेश्चन को क्लेम किया था या नहीं किया था, तो सभी को उसके मार्क्स यहाँ पे मिल जाएंगे। ठीक है बात। अब उसके बाद बात आती है इसके अंदर कि हम लोग कहाँ से, कौन सी विंडो है जहां पर हमको क्वेश्चन को क्लेम करना है, वो मैं आप लोगों को बता दूंगा। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज, इंपॉर्टेंट चीज ये कि क्वेश्चन को क्लेम करने के लिए ये फ्री नहीं है। क्वेश्चन को क्लेम करने के लिए वन थाउजेंड रुपीज पर क्वेश्चन आपको यहाँ पे देने पड़ेंगे। तो ये कहीं ना कहीं कुमाऊं यूनिवर्सिटी के अंदर एक you know हर चीज़ में लूट जैसी मचा रखी है, या उस तरह की चीज़ें हम कह सकते हैं। पहले तो आपसे फोर्टीन हंड्रेड फॉर्म के ले लिए, उसके बाद वन थाउजेंड रुपीज़ पर क्वेश्चन का चार्ज लिया जा रहा है, जबकि आपके क्वेश्चन आंसर में इतने, आपके ऑफिशियल आंसर की में इतनी गलतियां हैं, इतनी मतलब छोटी छोटी जो इजी इजी क्वेश्चन है उसमें भी आंसर गलत किए गए हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो चीज़ें हैं वो हम लोग देख रहे हैं कि बहुत गलत हो रही हैं। पहली बात तो ये कि आंसर की आपके बहुत अच्छे से बनाई जानी चाहिए थी। इसके अंदर हो सकता है एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन मान लीजिए, मान लेते हैं कि इसमें कुछ गड़बड़ हो सकती है, एक से दो क्वेश्चन के अंदर कभी कभी हो जाता है। यूजीसी नेट के एग्जाम में भी ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। ये बड़ी कोई बात नहीं है, लेकिन आपके तीन तीन चार चार पाँच पाँच छः छः क्वेश्चन हर सब्जेक्ट के अंदर, हर पेपर सेट के अंदर आपके गलत हैं, तो ये एक बहुत बड़ी बात सोचने वाली बात है, और जिसमें कि आपके वन थाउजेंड रुपीज़ पर क्वेश्चन का चार्ज लिया जा रहा है। तो ये चार्ज कम से कम मुझे लगता है कि आपका पहले तो एटलीस्ट फ्री होना चाहिए था। जैसे कुमाऊं यूनिवर्सिटी स्टेट लेवल का एग्जाम है तो इसके अंदर आपके फ्री ऑफ कॉस्ट भी आ सकते थे, लेकिन अगर हो सकता है वन फिफ्टी या हंड्रेड या वन फिफ्टी के अराउंड पर क्वेश्चन होता तो ये मुझे लगता है कि ज़्यादा अप्रोप्रिएट होता, बट वन थाउजेंड बहुत ज़्यादा हो गया। आप सभी को पता है हर कोई इतना अमीर नहीं है कि हर क्वेश्चन को तीन तीन चार चार हज़ार रुपये देंगे, हर कोई तीन चार क्वेश्चन को क्लेम कर ले, बट इसका एक रास्ता है। इसका रास्ता क्या है, आप सभी लोग कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। देखिए जिस क्वेश्चंस को मैंने आपको बताया है वो क्वेश्चंस के आंसर जो मैंने डेफिनेटली चेंज होने को बोले हैं वो चेंज होंगे, लेकिन उसको क्लेम भी करना पड़ेगा। अगर आप लोग सोच रहे हैं कि कोई दूसरा क्लेम करेगा उसका बेनिफिट मुझे मिल जाएगा, तो हर कोई यही सोचता रह जाएगा, कोई भी उसको क्लेम नहीं करेगा। तो जो भी बॉर्डर लाइन पे हैं, जिन लोगों को भी लग रहा है कि हम लोग कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन से दो क्वेश्चन से रह जाएंगे, बॉर्डर लाइन के अंदर आप लोग हैं, तो आप लोगों को ये रिस्क लेना चाहिए। रिस्क इन द सेंस कि आप लोगों को क्लेम करना चाहिए। और क्लेम कैसे कर सकते हैं, जैसे चार से पाँच लोग आप लोग कंट्रीब्यूट करके टू टू फिफ्टी रुपीज़ या टू हंड्रेड रुपीज़ पर पर्सन के हिसाब से आप लोग वन थाउजेंड रुपीज़ तक कंट्रीब्यूट करके एक क्वेश्चन को चैलेंज कर सकते हैं। तो इसी तरीके से आपके, क्योंकि सभी आपकी फ्रेंडशिप हैं, आप आप लोगों के फ्रेंड्स हैं, आपकी कम्युनिटी है, तो बहुत सारे लोगों ने फॉर्म्स भरे हैं, पेपर वन सबका कॉमन है, तो हर कोई चाहेगा कि आपके जो पेपर वन में है अच्छे स्कोर बन जाए, तो उसके लिए पेपर वन में ही के बेसिस पे भी आप लोग कंट्रीब्यूट करके कर सकते हैं। और दस लोग भी अगर एक आ, कोई एक <clears throat> एक क्वेश्चन पे करते हैं तो उसके लिए कोई बड़ी अमाउंट यहाँ पे नहीं रह जाती, हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ आप लोगों के पड़ेंगे। तो इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं। उसके लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, ठीक है, उस कमेंट बॉक्स में आप लोग अपनी ग्रुपिंग कर सकते हैं। अपने जितने भी ग्रुप के स्टूडेंट हैं, अपने जो जो लोग कंट्रीब्यूट करना चाह रहे हैं वो लोग अपने बेसिकली कॉन्टैक्ट्स को भी शेयर कर सकते हो आप लोग। और ऑल्दो कि मैंने ग्रुप तो बनाया ही हुआ है, टेलीग्राम चैनल पे है, और मुझे भी आप लोग मैसेज कर सकते हो। जो लोग एक साथ कंट्रीब्यूट करना चाह रहे हैं वो लोग आपस में बात कर लेना, कमेंट बॉक्स नीचे खुला हुआ है, तो उस हिसाब से आप लोग इसको अरेंज कर सकते हैं। ये एक मेरा सजेशन है। उसके अलावा जो लोग अगर इंडिपेंडेंटली कर, कर सकते हैं क्वेश्चन को चैलेंज, तो वो लोग आसानी से इसको कर, कर सकते हैं, ठीक है। तो कौन-कौन से क्वेश्चंस थे जिनको मैंने आपको बताया है चैलेंज, इसके क्वेश्चंस के एक्सेप्ट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं और ये चेंज होगा भी। और इसके जो सोर्सेज हैं जो जो क्वेश्चन के सोर्सेज मैंने बोला है आप लोगों से, वो मैं आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। अगर आप लोगों को चाहिए, आप लोगों को कमेंट करना पड़ेगा नीचे कि हमें सोर्सेज चाहिए, तो मैं आप लोगों को इसके सोर्स प्रोवाइड कर दूंगा। और किस तरीके से आपको उसको करना है, किस तरीके से आपको क्लेम करना है, वो भी मैं आपको बता दूंगा। अगर आपको इसकी वीडियो चाहिए होगी तो डिटेल वीडियो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है बात। तो ये दो क्वेश्चंस के चैलेंज की बात थी पेपर वन के। तो इसके अलावा आप लोग कहाँ पर से क्लेम कर सकते हैं उसका बेसिकली जो आपका यूसेट एग्जाम का लिंक है, जहाँ से आपने फॉर्म फिल किया था, उसका फॉर्म फिल करने का लिंक भी मैंने आपको प्रोवाइड किया था। तो उसी में जाके आपको क्या करना है, अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ से आप लोगों को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद जहाँ पे आपका पे नाउ है, राइट, पे नाउ वाला जो ऑप्शन था जहाँ पे आपने फीस को सबमिट किया था, वहीं पे क्लिक करना है। उसको क्लिक करने के बाद में आपको नीचे विंडो दिख जाएगी जहाँ पे वन थाउजेंड रुपीज होगा और नीचे इंस्ट्रक्शंस भी आपको दिए गए हैं। ठीक है बात। तो उस विंडो को आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आप लोगों को इसमें दिक्कत हो रही है, उस चीज़ में क्लेम करने में दिक्कत हो रही है, तो आप मुझे बता देना, मैं आप लोगों को यहाँ पे वेबसाइट पे विजिट करके लॉगिन करने के बाद मैं सारा प्रोसीजर समझा दूंगा। ठीक है बात। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखना है। इतने क्वेश्चन जो कि मैंने आपको बताए हैं, पाँच से छः क्वेश्चन मैंने आप लोगों को बताए हैं, जिसमें से तीन से चार क्वेश्चन आपके डेफिनेटली इसके अंदर चेंज होंगे ही होंगे, तो उसके लिए आपको क्लेम करना पड़ेगा। ठीक है बात। तो इस वीडियो में इतना ही था। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कॉमर्स से रिलेटेड जो क्वेश्चन चैलेंज होने के चांसेस हैं उनको हम डिस्कस करने वाले हैं। और अगर आपको डिफिकल्टीज होती है तो मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye.